अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं reader theatre in early childhood setting में कि आपकी विजुअल एड बच्चों को कैसे सपोर्ट करती हैं Readers Theatre में बेहतरीन परफॉर्म करने के लिए, वो भी इतने छोटे बच्चे जिनको हम अर्ली ईयर्स के बच्चे कहते हैं। मोस्टली हमारे स्कूल में तीन से छः साल तक के बच्चे जो हैं वो अर्ली ईयर्स की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन हम आठ साल तक का बच्चा भी अर्ली चाइल्डहुड की कैटेगरी में लेते हैं। दूसरी चीज़ इसके अंदर हम ये देखेंगे, Visual Aids के अलावा जब आप बच्चों को कोई स्क्रिप्ट दे रहे होते हो तो कैसे आप एस्टिमेट करते हो कि बच्चों का Dramatic Experience लेवल क्या है। आ, उन्होंने इससे पहले कभी परफॉर्म किया है, कभी ड्रामा परफॉर्म किया है, कभी ऑडियंस के सामने आके बोले हैं, और उनका कॉन्फिडेंस लेवल क्या है, उनकी फ्लुएंसी क्या है। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है टीचर के लिए एस्टिमेट करना, इससे पहले कि वो बच्चों को स्टेज पे ले आए या क्लास के सामने ले आए और उसे स्क्रिप्ट पकड़ा दे और ये कहे कि now start reading it out. So सबसे पहले हम चेक करेंगे कि टीचिंग एड्स क्या हैं और उसके अंदर हमारे पास आ रहे हैं विजुअल्स। सो, जो कुछ भी हम टेक्स्ट प्रेजेंट करने जा रहे हैं बच्चों को वो डेफिनेटली एज अप्रोप्रिएट होना चाहिए, जिसकी वजह से क्या होता है कि बच्चे उस टेक्स्ट को आसानी से समझ सकते हैं और उससे रिलेटेड जो इंस्ट्रक्शनल एड है वो बच्चों के काम आ सकती है। तो अगर वो टेक्स्ट जो आप चूज़ करने जा रहे हैं वो बच्चों की एज के मुताबिक, उनके इंटरेस्ट के मुताबिक नहीं होगा तो आपकी इंस्ट्रक्शनल एड भी काम नहीं आएगी। इससे पहले कि आप उनको स्क्रिप्ट दें और उनको बताएं कि आपने क्या करना है, आ, क्योंकि Readers Theatre जो है वो आने वाला है और आप उसमें एक स्क्रिप्ट पढ़ने जा रहे हैं, it is good कि आप बच्चों से उस स्क्रिप्ट या उस कहानी या उस पोइम में जो करेक्टर्स हैं, जो पिक्चर्स हैं, जिसमें ग्राफिक्स हैं, उसके बारे में डिस्कशन करें। बच्चे आपको खुद बताएंगे जब आप उनको डिस्कशन का मौका देंगे कि वो इमेजेस से क्या समझ रहे हैं और पिक्चर से वो क्या कहानी इंटरवीव कर रहे हैं या ये ग्राफिक्स उनको क्या समझने में मदद कर रहे हैं। तो this way बच्चों को कहानी के करेक्टर्स जो हैं वो इनकी कहानियों में, क्योंकि इमेजेस हैं, विजुअल्स हैं, करेक्टर्स हैं, पिक्चर्स हैं, ग्राफिक्स हैं, वो समझने में डेफिनेटली मदद देती हैं। सो दैट्स सो इम्पॉर्टेंट कि उनको ड्रामेटाइजेशन के सामने, यानी ड्रामेटाइजेशन के लिए प्रिपेयर करने के लिए या ड्रामा प्रिपेयर करने के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि पहले आप वो पिक्चर्स उनके साथ एक दफ़ा डिस्कस कर लें। आ, जितने भी हमारे पास छोटे बच्चे होते हैं हम उन्हें इमर्जेंट रीडर्स कहते हैं। अभी उनकी रीडिंग स्किल प्रॉपरली डेवलप नहीं होती, इमर्ज हो रही होती है और इमर्जिंग रीडिंग स्किल्स को हमें सपोर्ट करना पड़ता है डेफिनेटली इंस्ट्रक्शन और Visual Aids के साथ, चाहे Visual Aids हो चाहे वो ऑडियो विजुअल एड हो। आ, एक सक्सेसफुल परफॉर्मेंस के लिए ज़रूरी है कि बच्चे जो हैं वो उसको समझें कि वो टेक्स्ट है क्या। सो इट इज़ गुड कि वो कहानी बच्चों को ऑलरेडी आती हो और एक वेल नोन स्टोरी हो जिसे बच्चे पसंद करते हैं। आ, उसके अंदर जो करेक्टर हो वो बार बार आप क्लास में ऑलरेडी पढ़ा चुके हो या वो कॉमन करेक्टर हो जिसको कंसीव करना जिसको समझना आसान हो, वर्ड्स जो हों आसान हों, ऐसे वर्ड्स हों जो बच्चे जानते हों, ऐसे मुहावरे इस्तेमाल किए गए हों कि जो आम मुहावरे हों, बहुत मुश्किल मुहावरे ना हों, बच्चे कॉम्प्रिहेंड कर सकें, या ऐसे थीम्स हों जो बच्चों से रिलेटेड हों और ईजी टू अंडरस्टैंड हों बच्चों के लिए, आपके लिए नहीं। सो, uh, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ आ सकती है, आप प्रॉम्प्ट कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, स्क्रिप्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, सिंपल इमेजेस बच्चों को दिखा सकते हैं परफॉर्मेंस के दौरान या डिस्कशन के दौरान। परफॉर्मेंस के दौरान इमेजेस दिखाने का या पिक्चर्स दिखाने का एक बहुत अहम फ़ायदा ये होता है कि बच्चों की परफॉर्मेंस ज़रा बेहतर होती है और स्मूथली हो जाती है। इमर्जेंट रीडर के लिए आसान होता है कि वो पिक्चर देख ले, ना कि वो टेक्स्ट पढ़े। डेफिनेटली अभी बच्चों की रीडिंग स्किल्स जो हैं वो इतनी डेवलप नहीं हुई होती, तो अगर स्टोरी आपकी पिक्चर्स के फॉर्म में भी साथ साथ चल रही होगी और उसमें पिक्टोरियल और विजुअल ज़्यादा होंगे तो बच्चे बेहतरीन तरीके से कॉम्प्रिहेंड भी करेंगे और परफॉर्म भी करेंगे। तो टीचर्स क्या कर सकते हैं कि अगर कोई ऐसी कहानी है जिनके अंदर उनको विजुअल्स कम मिल रहे हैं तो वो उनकी एडेप्टेशन कर सकते हैं कहानियों की, और उसमें वो अपने करेक्टर्स जो हैं वो डेवलप कर सकते हैं, पिक्चर्स बना सकते हैं और पिक्चर्स की जगह या नामों की जगह या टेक्स्ट की जगह पिक्चर्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक कहानी के अंदर मुख्तलिफ कैरेक्टर्स हैं, तो कैरेक्टर्स के स्क्रिप्ट के ऊपर नाम लिखने की जगह या प्रॉम्प्ट्स के ऊपर नाम लिखने की जगह उनकी तस्वीरें बनाई जा सकती हैं, उनको प्रिंट निकाला जा सकता है, पेंट किया जा सकता है और बच्चों को वो दिखाया जा सकता है ताकि बच्चे उसको कैरी ऑन कर सकें। स्क्रिप्ट के अंदर आप कलर कोडेड स्पीकिंग पार्ट्स रख सकते हैं जिसमें कुछ पार्ट्स को आपने कलर्ड किया और बताया हो कि इसे कैसे पढ़ना है या इसे कब पढ़ना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसके बाद आती है वो आती है हमारा Dramatic Experience. हमने जज करना होता है, एस्टिमेट करना होता है कि बच्चों का क्या है। So it is very good thing कि हम बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करें कि उस किस्म की जो Educational Games हैं या एक्टिविटीज़ हैं उसमें पार्टिसिपेट करें। नंबर टू, ये जो हमारा Dramatic Experience लेवल है ये बच्चे का, आ, ये डिपेंड करता है कि वो बच्चे ने कितनी दफ़ा ड्रामा किया है और परफॉर्म किया है और वो ऑडियंस के सामने आके सक्सेसफुली परफॉर्म कर सकता है। अगर एक बच्चा कभी भी ऑडियंस के सामने नहीं आया तो और डेफिनेटली वो शाय भी होगा और अभी उसके अंदर लर्निंग एबिलिटीज़ जो हैं बहुत सी एक्सप्रेशन की, अपने अंदर कॉन्फिडेंस की वो डेवलप हो रही हैं। तो आप ऐसा बच्चा जिसने इससे पहले कभी परफॉर्म नहीं किया, आ, उसका Dramatic Experience जो है बहुत ज़्यादा नहीं है, आप उसे शॉर्ट टेक्स्ट दें, आप उसको एक सिंपल पार्ट एलोकेट करें टेक्स्ट के अंदर जो कि वो आराम से शॉर्ट ड्यूरेशन के अंदर कॉन्फिडेंस के साथ परफॉर्म कर ले। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है आपको Dramatic Experience को बढ़ाने के लिए, छोटे बच्चों के साथ ना सिर्फ हमें डिसिप्लिन तरीके से चलना पड़ता है, उनको डिसिप्लिन करना पड़ता है, बल्कि हमें उन्हें टाइम देना पड़ता है ताकि उनके अंदर कॉन्फिडेंस और स्किल्स डेवलप हों। एक स्ट्रक्चर टाइम करना पड़ता है जिसके अंदर हमें बच्चों को लाना पड़ता है, हमें खुद टाइम पे आना होता है, चीज़ों को ऑलरेडी रेडी करके रखना पड़ता है और फिर हम बच्चों को उसके अंदर डेफिनेटली एक टाइम देते हैं, जिस उतना टाइम देते हैं जितना वो रिक्वायर्ड करें ताकि वो अपनी स्किल्स को डेवलप कर लें। इमेजिनेटिव थिएटर जो है बच्चों को।
एक अपॉर्चुनिटी देता है जिसके अंदर वो अपने आप को फ्रीली एक्सप्रेस कर सकते हैं और उनकी पब्लिक स्पीकिंग स्किल जो है इसके अंदर डेवलप होती हैं। डेफिनेटली इससे उनका कॉन्फिडेंस भी डेवलप होता है। लेकिन अगर आप उन्हें बड़ा स्क्रिप्ट दे दें और वो पहली दफ़ा ऑडियंस को फेस कर रहे हों तो ये चीज़ पॉजिटिव होने की जगह नेगेटिव भी हो सकती है।